कर लिए यक बार आधे-लाधे करते हैं, वस्तुई क्लास के लिए राधे-धे राधे-धे-धे मनीज जी आपका प्लीज स्कर्ण करें करें अनुट करके लूँद सब्स्तो है करके आज के दिवाली वस्तु छास में आज बिसिकली जो हम लोग सीखने वाले हैं वो वास्तो के साथ साथ फैंक्शुई निम्रोजी करके एक टॉपिक है जो मैं पढ़ाता हूँ तो दिवाली के टाइम में जब एनरजी बहुत हाई रहती है तो कैसे हम फैंक्शुई और वास्तो को यूज करके अपने लाइफ में अपने जीवन में जो भी प्रॉब्लम्स है जो पैसे की प्रॉब्लम है या जॉब में प्रॉब्लम है या ग्रोथ में प्रॉब्लम है कैसे उनको हम दूर कर सकते हैं वो करने की कोशिश करेंगे कुछ ऐसी चीज़े मैं आपके साथ शेयर करूंगा जिसको अगर आपने इंप्लिमेंट किया अपने लाइफ में तो आप देखेंगे कि आपके अंदर वो positive changes especially जो है money से related क्योंकि जो दिवाली का समय है उसको मालक्षमी के साथ वो करके चलते हैं तो जो पैसे की problem है जीवन में उसमें आपको बहुत सारा improvement देखने को मिलेगा ठीक है तो शुरू करते हैं लेट मी शेयर मैं स्क्रीन तो सबसे पहले देखते हैं कि अगर हमें wealth create करना है तो वास्तू के हिसाब से हम क्या कर सकते हैं इसके बाद हम लोग देखेंगे कि feng shui के हिसाब से क्या कर सकते हैं कौन से zone या कौन से direction हमें help कर सकते हैं wealth create करने में इसके बाद उन जोन या उसकी क्या remedy हम कर सकते हैं और दिवाली के टाइम में क्या ऐसा कर सकते हैं कैसे इन चीजों से और ज़्यादा blessing ले सकते हैं क्या remedy हमें दिवाली की टाइम में करनी है उसको भी हम लोग समझेंगे यह देखे जो आज का topic आप लोग देखेंगे तो यहां पर सिर्फ यह कोशिश नहीं है कि हम जो है दिवाली पर यह remedy कर लें कोशिश यह है कि इसके पीछे का जो science है इसके पीछे का जो logic है उसको भी आप समझें अगर उसको आप समझेंगे तो ज्यादा अच्छे तरीके से convinced तरीके से जो है आप फिर उस remedy को कर सकते आपका subconscious mind उसको बहुत ज्यादा फिर accept करेगा ठीक है तो यह करने के लिए आपको कम से कम यह आठ डिरेक्शन पता होनी चाहिए ठीक है घर को अगर हम आठ हिस्से में डिवाइट करेंगे एवरी 45 डिगरी पे एक डिरेक्शन डिगरी साउथ वेस्ट जो है 225 डिगरी वेस्ट जो है 270 डिगरी और नॉर्थ वेस्ट जो है 300 डिगरी तो बिसिकली करना क्या है आप घर के अपने सेंटर में जरूरी नहीं कि गदम exact सेंटर होगा घर के सेंटर में आप अपना कमपास खोलिए फोन में और अपने हाथ पे आपके कमपास में कहां आ रहा है जहां पर 45 डिग्री आ रहा है वह आपका नौर्थ इस्ट है वहां पर आपको नौर्थ इस्ट की रेमिडी करनी तो अधर आपको ग्रिडिंग या वास्तू से रिलेटर कोई भी चीज़ें नहीं आती तो कोई बहुत फरक नहीं पड़ता है आपको सिर्फ और सिर्फ नमसम तरीके से ये देख लेना है कि कौन सी डिरेक्शन कहां आते हैं और किस डिरेक्शन के लिए कितना डिग्री है जैसे अगर मुझे मैंने कहा इस्ट में आप कोई रेमिडी करिए तो वो 90 डिग्री तो आप अपने कमपास को जब घर पे लेके खड़े होंगे बीच में सेंटर पे 90 डिग्री जहां आपको दिख रहा कमपास दिखा रहा है एक लमसम डिरेक्शन आप 90 डिग्री मांग कर लेंगे तो उस 90 डिग्री पे आपको इस्ट में रेमिडी करनी है जैसे गर मैंने साउथ इस्ट कहा तो घर में 135 डिग्री कहां प तो दो चीजे हैं लेकिए वास्तू के हिसाब से कभी भी कुछ भी अगर आप कर रहे हैं तो वास्तू में मैंने आप लोगों को एक resultant force करके कंसे पढ़ाया हुआ है जो पहला वीडियो है वास्तू का जो free classes है उसमें जो पहला वीडियो है उसमें आपको इसके बारे में औ नौर्थ इस्ट डिरेक्शन से जो एनर्जी हमारे घर में आती है वो ब्रह्मस्तान से होते हुए साउथ वेस्ट तक जाती है और यही एनर्जी फिर पूरे घर में spread करती है और इसका जो flow है वो clockwise होता है तो basically वास्तू क्या कहता है वास्तू principle यह कहता है कि जो resultant force हमारे घर में आ रहा है पहले तो यह अच्छे से आए और अच्छे से आने के बाद यह clockwise मूव भी करें अगर यह अच्छे से आया ही नहीं तो clockwise movement की बाती नहीं अच्छे से आई नहीं रहा है मतलब वो नौर्ट इस मेरा ब्लॉक है कटा है छोटा है बड़ा है जिसकी वज़से imbalance है त तो सबसे पहला काम क्या करना है कि हमें resultant force को सही करना है क्योंकि जब तक घर में clockwise इनर्जी मूव नहीं करेगी आप वास्तों के पचास जार प्रोड़क्ट लगा लीजिए आप वास्तों के पचास जार remedy कर लीजिए जीवन में 0% क्या कहते result आएगा तो सबसे जरूरी जो आगे हम लोग समझेंगे ठीक है नॉर्थ इस्ट से एनर्जी आई ब्रह्मस्थान से होते वह जब इनर्जी ब्रह्मस्थान में आती तो वह स्कैटर करती है पूरे घर में और वही एनर्जी फिर आगे साउथ वेस्ट में भी जाती है तो हमें अपने resultant force को fix करना होगा कैस क्यर्स करूं को इसके अलावा जो है अश्ट लक्षमी जो है वासु में अश्ट लक्षमी जो हमारे क्या कहते हैं पुराने गृंथों में जो है अश्ट लक्षमी गवन करती हैं तो different different aspect of life को गवन करती हैं कुछ पैसे को गवन करेंगी, कुछ connection को गवन करेंगी कुछ जो है luck factor को गवन करेंगी तो इस तरीके से individual level पे वो different different चीज़ों को गवन करती है मतलब कहने का मतलब यह है कि जिस चीज़ की जीवन में आवश्यक्ता है अगर मैं उस लक्षमी की energy को invoke करूँ, अगर मैं उस लक्षमी की पूजा करूँ तो मेरे जीवन में उस particular लक्षमी की blessing आए युकि लक्षमी जो है different different form है ठीक है जैसे नौर्थ जो है वो नौर्थ में धन लक्षमी होती है ये क्या करती है, opportunity create करती है wealth generate करने के लिए ठीक है नौर्थ इस्ट में जो है सनातन लक्षमी जो होती है ये आपके luck factor को enhance करती है, luck factor देती है यहीं से हमारा resultant force आ रहा है, भाग ये जो है, भाग ये हमारा यहीं से बनता है इस्ट जो है ऐश्वर लक्षमी ये हमें social recognition, जो हमारा social circle है, वो कितना अच्छा रहेगा कितना जादा हम अपने social circle में popular है, लोगों से अपने अच्छे connection है ये अश्वर लक्षमी से बता चलता है South East जो है धन्य लक्षमी, ठीक है, धन्धान नी जिसको कहते हैं धन्य लक्षमी मतलब ये liquidity and cash flow, तो बहुत ही important direction हो जाती है, अगर जीवन में पैसे से जुड़ी समस्याएं हैं तो South East का balance होना बहुत ज़रूरी है, अगर आप business run कर रहे हैं, अगर आपका South East balance नहीं है अब बहुत hard work कर सकते हैं, लेकिन फैसा नहीं आएगा, तो धन्य लक्षमी जो है, South East ये बहुत important हो जाता है South जो है आदी लक्षमी, ये आपके family values को represent करती है कि जो हमारे traditions हैं, जो हमारे family values हैं, उनको हम कितना adopt करते हैं, कितना accept करते हैं कहते हैं परंपरा जिसको कहते हैं, तो वो परंपरा हमारे घर में कितना follow होता है हमारे दादा जी, हमारे पर दादा, हमारे पिता जी, इन्होंने जो चीजे की, जो values इन्होंने इन्स्टिल की, क्या वो मेरे family में, मेरे आगे की generation में pass on हो रहा है, या नहीं हो रहा है, तो उसको जो है ये south आदी लक्शमी जो है, represent करती है, साउथ वेस्ट जो है ध्यरे-लक्ष्मि यह patience को represent करती है अगर आपको जीवन में अगर आप बहुत in patience है तो आपको सारे जो अश्ट लक्षमी है, उन सब की पावर जो है मिला के वेस्ट डिरेक्शन में आ जाती है, बहुत बहुत इंपोर्टन डिरेक्शन हो जाता है हमारे जीवन में financially भी और बाकी हर तरीके से, मतलब अगर मैंने अपने वेस्ट डिरेक्शन को activate किया, तो ये जो बाकी के सा लक्षमी है, मतलब जो अश्ट लक्षमी की क्रिपा सिर्फ और सिर्फ वेस्ट डिरेक्शन को activate करके ही क्या कहते हैं, वो होना शुरू हो जाता है, गेन का डिरेक्शन है ये, क्यों? सैटन भी इसको रूल करता है, सैटन क्या होता है? निमरलोजी में आर्ट नंबर रेप्र अगर आपका वेस्ट डिरेक्शन अच्छा है, तो बाकी की चीज़े धिरे-धिरे-धिरे जीवन में आनी शुरू होती है, बाकी जितने लक्षमी है, उनका जीवन में धिरे-धिरे जो है, क्या कहते हैं, आगमन होना शुरू होता है, और जीवन में ब्लेसिंग आनी शुर जरूरत पड़ती है तब support मिलता है क्या ये जो है वेस्ट जो है नॉर्थ वेस्ट विजय लक्षमी तो हमें क्या करना है दिवाली पर हमें ये देखना है कि हम मा लक्षमी की कृपा मा लक्षमी हमारे घर के चारो तरफ आठ डिरेक्शन में different different form को denote करती है जिस चीज की आवश्यक्ता है जैसे हम दिवाली की बात कर रहे हैं तो दिवाली पे हमें धन की हम पूजा करते हैं हमें ये मतलब हमारी डिजायर होती है कि हमें जीवन में बहुत सारा धन धान्य मिले बहुत सारा एश्वर मिले, बहुत सारा पैसा मिले ताकि हमारा जो ये मेटरिलिस्टिक लाइफ है ये अच्छा चल सके हम एक अच्छा जीवन व्यतीत कर सके हमारे बच्चे अच्छा जीवन व्यतीत कर सके हमारे parents, हमारे माबाप अच्छा जीवन बतीत कर सके तो कैसे अश्ट लक्ष्मी की कृपा हमारे जीवन में आएगी दिवाली पे हम उसकी कोशिश करेंगे और किस direction को ज़्यादा invoke या activate करना है ताकि अश्ट लक्ष्मी की कृपा जो हमारे जीवन में बनी रहे ठीक है तो जो direction जो है बहुत ज़्यादा important हो जाते है दिवाली के reference में दिवाली के perspective में या पैसे के perspective में money के perspective में वो है north मतला हमें धन लक्ष्मी की क्रिपा जरूर चाहिए क्योंकि बिना opportunity के बिना opportunity के पैसा कमाया जा सकता है अगर जीवन में आवसर ही नहीं है तो पैसा कमाना संभव नहीं है तो बिना opportunity के आप जीवन में पैसा नहीं कमा सकते कभी कदार lottery बगरे लग सकती है बट वो भी opportunity मिलने पे ही आती है तो opportunity आए जीवन में जब opportunity आएगी अब वो cash flow में convert होगी नहीं convert होगी वो एक अलग की बात है लेकिन हमारे जीवन में औसर आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं अगर औसर नहीं आ रहे हैं तो north direction तो हमें क्या करना है ऐसा एक cycle create करना है इस दिवाली ये पूरा का पूरा जो पैसे वाला cycle हो complete हो और जीवन में पैसे की वर्षा हो पैसे की वर्षा होनी शुरू हो जाए तो नौर्थ धन लक्षमी को हम जो है अपने जीवन में लेके आएंगे नौर्थ डिरेक्शन को activate करेंगे साउथ इस्ट धान्य लक्षमी सबसे important अगर आपको पैसे से बारे में सोचना है साउथ इस्ट जो है fire element money is nothing but the energy और fire क्या है वो pure form of energy है तो पैसा अगर जीवन में चाहिए अगर cash flow चाहिए तो जितना ज्यादा आपका fire active रहेगा balance active का मतलब यह नहीं कि बहुत बड़ा हो गया आपका fire direction या साउथ इस आपका बहुत बड़ा हो गया तो बहुत अच्छा है balance जितना रहेगा उतना जीवन में cash flow और wealth को यह denote करता है वेस्ट जो है power of eight लक्षमी तो यह बहुत important है क्योंकि हम west direction को active करके अश्ट लक्षमी की क्रिपा अपने जीवन में पार सकते हैं तो कोशिश यह करनी है कि west direction को भी हम activate करें तो अगर यहां पर हम देखें अश्ट लक्षमी प्लस resultant force के हिसाब से north east, north, south west और west यह चार direction जो है बहुत ज्यादा important हो जाती है वास्तू के हिसाब से हमें अपने north east में resultant force fix करना है, north में opportunity चाहिए, south east में धान लक्षमी तो हमें धन चाहिए और west में power of 8 लक्षमी तो अश्ट लक्षमी वहाँ खुद विराजमान हो जाएंगी अगर मेरा west activate हो जाएगा, ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं अब जो है feng shui nemerology के हिसाब से, यह एक topic है जो मेरा खुद का बनाया हुआ है, जहां पर मैं feng shui को लेता हूँ, nemerology को लेता हूँ और उससे जीवन में कैसे blessing लेते आ सकते हैं, उसको समझने की कोशिश करते हैं तो अब feng shui nemerology के हिसाब से, कौन से number, कौन से direction ऐसे हैं, जो important है wealth creation के लिए, अब उसको समझने की कोशिश करते हैं देखिए, nemerology में जो है, 4, 3, 6 and 7, जो ये number है, ये बड़े important होते हैं, wealth creation के लिए, बिना number 4 के, राहु को हम लोग बहुत ज़्यादा negative number बोलते हैं, ठीक है, nemerology में होता भी है जिनका भी date of birth 4 का है, psyche care destiny 4 का है, उनके जीवन में struggles रहते हैं, ये सचाई है, ठीक है लेकिन बिना चार number, बिना राहु के blessing के, आपके जीवन में wealth कभी भी create नहीं होगा पैसा आएगा, चला जाएगा, नहीं भी आएगा, ये भी हो सकता है, लेकिन रुकेगा नहीं, wealth अगर create करना है, तो चार number की blessing ज़रूर चाहिए, ठीक है तीन number जो है, ये growth को denote करता है, फेंशुई में, ये growth को denote करता है, निम्रोलोजी में, तो बिना growth के जीवन में पैसा कैसे आएगा, तो growth बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और जो six और seven है, ये metal element है, metal element का मतलब हुआ बहुत सारा पैसा, तो अगर किसी का metal element complete है, अगर किसी का six और seven number अगर उनके लोशो कृण में complete होता है, तो वो जीवन में बहुत सारा पैसा बना सकते हैं, ये possibility होती है, आप ये research करके देखिएगा, experiment करके देखिएगा, जिसका भी six और seven complete है, उनके जीव जीवन में cash flow जो है बना रहता है, उनके जीवन में पैसा आते रहता है, रुकेगा, नहीं रुकेगा, वो rich होंगे, wealthy होंगे, वो different discussion है, ठीक है, और यहां पी जो number five है, लेकिए ब्रहमस्थान जो है, ब्रहमस्थान का वास्तू में भी, ब्रहमस्थान का निम्रनाची में भ है, अगर सही नहीं है, अगर balance नहीं है, तो जीवन में स्थीरता नहीं आएगी, जो resultant force आ रहा है वास्तू में, वो क्या होगा, पूरे घर में spread नहीं होगा, जो energy clockwise move करनी चाहिए, वो energy clockwise नहीं move करेगी, ऐसे ही अगर आपके पास number five missing है, तो जीवन में जो है, क्या कहते हैं stability नहीं रहेगी, जो energy हमारे body में clockwise move करनी चाहिए, शायद वो नाम move करेगी, जीवन में बड़ा साना घमाशान उतार चड़ाओ लगा रहेगा, तो इस वज़े से five, four, three and six, three, six and seven, ये जो number है, ये number बड़े important हो जाते हैं, अगर आपको financial success चाहिए, ये ना सिर्फ आपके जी को store करेंगे, save भी करेंगे, तो ये सारे number important हो जाते हैं, five जो है, ब्रहमस्तान को represent करता है, four जो है, south east को represent करता है, three जो है, east को represent करता है, six जो है, north west को, और seven जो है, west को represent करता है, ठीक है? तो अगर मैं इन दोनों चीजों को combine करना, अगर मैं इन दोनों चीजों को combine करलू, तो कौन से ऐसे direction निकल के आ गए, जिनको मुझे balance करना पड़ेगा, activate करना पड़ेगा, ताकि जीवन में blessings आनी शुरू हो, जीवन में financial success मिलना शुरू हो, और दिवाली की time पे करना जरू जरूरी इसलिए है, दिवाली के पहले करना जरूरी इसलिए है, ताकि मेरा घर जो है, वो positive energy में vibrate करे, ताकि मा लक्ष्मी की कृपा जो है, उस पे बदनी शुरू हो, जो energy universe से आने वाली है दिवाली को, दिवाली क्या है, universe की energy बहुत high है, कहते है न मा लक्ष्मी, उस दि सैर पे निकलती है, और सब घरों में जाती है, जो घरों को अच्छा लगता है, वहां रुक जाती है, तो रुकने का मतलब क्या है, अच्छा लगने का मतलब क्या है, ऐसा नहीं कोई महलों का तब वहीं रुकेंगी, it's all about the energy of the house, universe की energy उस दिन जो frequency है, वो higher frequency पे universe vibrate कर रहा ह अगर आपका घर lower frequency पे vibrate कर रहा है, तो attraction नहीं होगा, जब अपने घर को आप higher frequency पे लेके आएंगे, आप बहुत सारा ये positive energy जो है, attract कर सकते हैं, मतलब मा लक्ष्मी की क्रिपा अपने जीवन में लेके आ सकते हैं, मा लक्ष्मी आपके घर पे आके रुक जाएंगी, क्यों उनको वहाँ पे अच्छी energy मिली, अच्छा लगा उनको, universe की energy आके वहाँ पे टुक जाएगा और बहुत जादा attract होगा, क्यों क्योंकि आपके घर का energy बहुत positive है, बहुत हाई, अगर आपके घर की energy low है, तो फिर universe की energy और इसमें कोई attraction होगा नहीं, as per laws of attraction, ठीक है, तो अगर हम कहानियों की बात करें, या ऐसे myth की बात करें, तो फिर मा लक्ष्मी जो है, आपके घर में उस दिन नहीं आएगी, उस दिन वो सैर पे निकल रही है, लेकिन वो आपके घर में नहीं, ठीक है, तो north east जो है, luck factor को, या resultant force को fix करना बहुत जरूरी है, अब देखिए, कि ये जो direction हम लोगोंने conclusion में निकाला है, इन directions पे हम लोग काम करेंगे, इन direction की energy को activate करने की कोशिश करेंगे, fix करने की कोशिश करेंगे, so north east जो है luck factor या resultant force, north जो है वो opportunity को दिखाता है, east social recognition, south east जो है cash flow and wealth, west जो है Saturn की direction है, तो इक्षापूर्थी, gain, शनी क्या देता है, शनी हमें gain देता है, ठीक है, तो west क्या करता है, gain को दिखाता है, और north west जो है support है, लेकिन west और north west से मिला के metal element हमारे घर में complete होता है, six and seven as per feng shui, तो वो भी बहुत important aspect है, जितने भी लोगों के पास six और seven है, उनके जी वैसे सिर्फ यही नहीं कि जिसके पास सिर्फ six और seven है, उनके पास ही बहुत ऐसा आएगा, बहुत सारे और factors है, लेकिन वो neemology का विशह है, उस पे बहुत जादा आमनों नहीं जाएगा, अब ये चीज़ आप लोगों ने note कर ली कि कौन-कौन से direction important है, उनको हमें activate करना, इतना knowledge या इतना detail share करने का purpose यह है कि जो आप उसको कर रहे हैं, तो आप convince रहें, आप उस चीज़ को समझ पाए कि करना क्या है, किस तरीके से करना है, मतलब क्यों मैं कर रहा हूँ, ये क्यों जो है न, ये बड़ा important है, क्योंकि तब हमारा subconscious mind उस चीज़ को accept करता है, ठीक है अब remedy पर आते हैं, तो remedy के लिए आपको चाहिए क्या क्या, एक तो आपको चाहिए wooden box, ठीक है, छोटा wooden box, बड़ा woven box, कैसा भी wooden box आप ले सकते हैं, लेकिन लखडी का box होना जरूरी है, दूसरा जो है, आपको एक तो या तो metal का box ले लीजिये, छोटा सा metal का box ले लीजी, या फिर अगर पीगी बैंक अगरे मिलता है मेटल का तो वो भी बहुत अच्छा है इसके बाद जो है धनतेरस पे आपको थोड़े पैसे विड्रॉ करने जो भी आपकी श्रद्दा हो पांच जार दस जार पचास जार एक लाग पचास लाग ठीक है पचास लाग बहुत जाद पांच जार के अनर्जी पर उतनी है विए टॉकिंग अबाट एनर्जी ठीक है लेकिन धनतेरस के दिन ही आपको विड्रॉ करना यह जरूरी और धनतेरस को वैसे हम लोग सोना चांदी खरीदते हैं तो अगर आप खरीद सकते हैं तो थोड़े सिक्के जो घर में पड़े है उनको ही धो के उनको ही साफ सुतरा करके कहिए कि यह मैंने मतलब धनतेरस पे मैंने इन सिक्कों को खरीदा है अपने सबकॉंशनस माइंड को वैसा मैसेज देदीजिए अगर आप सिल्वर कोईन में अगरे खरीज सकते हैं तो खरीद लीजिएगा अगर गोल्ड करीज सकते अब यह जो रेमेडी है यह थ्री पार्ट में आपको करनी है विफोर दिवाली और आफ्टर दिवाली क्या करनी है आपको उसकी बात करनीते हैं कि सबसे जरूरी हम अपने दिवाली पर हम क्या करते हैं अपने घर को साफ सुद्रा करते हैं ठीक है जितना भी घर में क्लटर है जितना भी अन्यूजड आईटम है और क्लटर की डेफिनेशन क्या है अगर आपने कोई समान पिछले एक से दो महीने में यूज लुज नहीं किया है तो बहुत हाई पॉसिविलिटी है कि उसको आप जीवर में कभी यूज नहीं करना है तुछ घर में जितना भी प्लटर है उसको हटाइए गलीन करजीए यह फैंक्शुई में क्लटर को क्लीन करना सबसे बड़ा रेमेडिया आपके जो ड्रावार्स हैं ड्रावर को निकाल लिए, साफ करिए, तब अगर उस चीज की आवशक्ता नहीं है, तो उस चीज को घर में नहीं करता चाहिए, जितना आप अपने घर को neat and clean करेंगे, उतनी negativity उसकी दूर होनी शुरू होती है, घर हलका होता है, क्यों? जो कि जो ची एनरजी होती है, जिसको हम कहते है, उसको rotate करने का जगा मिलता है, तो वो क्या करता है, उस घर को positive बनाता है, तो घर को clean करना बहुत ज़रूरी है, ये भी possibility हो सकती है, कि घर में बहुत सारी negative energies accumulate हो गई हो अगर ऐसा है, तो आप जो है, rock salt लीजिए, एक glass कांच का काांच का होना ضरूरी है ठीक है उसमें पानी डालिये उसमें रोक्स लाद दालेजें 1-2-3-4 चमुप ऊपिश्ड़धय अप जख़्रध हो उतना डाल दीजिये और उसको आप अपने घर में कहीं एक जगा पर रख दीजिए ज़रूरी नहीं कि वो दिखेगा दिखने की ज़रूरत नहीं है उसको एवरी 24 आवर दिवाली के पहले मतलब एक हफते तक अगर आप कर रहे हैं तो जब आप जिसमें कमफर्टेबल है ठीक है 24 आवर करेंगे तो ज़्यादा एनरजी वो नेगेटिव एनरजी सब करेगा फोटीएट आवर में करेंगे तो फड़ा कम करेंगे ठीक है लेकिन एवरी 24 तो 48 आवर आपको उस पानी को अपने क्या कहते हैं ट्वालेट में उसको फ्लश कर दीजिए नया पानी लीजिए नया रॉक सॉल डालिए फिर रख दीजिए ये दिवाली के पहले दिवाली के जिस दिवाली धंतेरस जिस दिन शुरू होता है उस दिन से आपको बंद कर देना है क्योंकि धंतेरस को एनरजी बहुत हाई है तो हमें वो पॉजिटिव एनरजी अब अपने घर में लेना है उसको वापस से डिसिपेट नहीं करना है तो धंतेरस के जस्ट पहले तक आप यह करेंगे ताकि घर की जितनी नेगेटिव एनरजी है जब हम अपने घर की नेगेटिव एनरजी हटाएंगे तभी तो पॉजिटिव एनरजी को मूव करने की जगह मिलेगी ना तो हम अपने घर की नेगेटिव एनरजी को सारा हटा देंगे सारा एक्युमिलेट करेंगे सारा वो rock salt के त्रू दीरे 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 आप देखेंगे कि एक हफ़ते में अगर आपने अपने घर को clean कर लिया clutter clean कर लिया और अगर आपने ये rock salt वाली remedy कर ली तो आप देखेंगे कि धंतेरस के पहले तक आपके घर में आपको खुद positive फिल होना शुरू हो जाएगा जब आपने ये कर लिया करने के बार आप क्या करना है हमें resultant force पे काम करना है ठीक है resultant force मतलब north east north east को activate करेंगे north east में देखें कभी भी कोई भी भारी चीज़ नहीं होनी चाहिए यह बहुत ज्यादा जो है परिशान करेंगा जी मैंने बहुत सारी दिक्कते लेके आएगा ठीक है तो उसको clutter free करिए ताकि वहाँ से energy घर में enter कर सके अगर वो बहुत जादा clutter है तो energy आके वही प्रस्ता को जाएगी आपकी घर में energy move नहीं कर पाएगी इसके बाद north east में आप एक छोटा सा money का plant blue west जैसे आपके आपके दिख रहा है picture दिख रही होगी exactly ऐसा जो है इतने ही size का एक money plant आप plant करेंगे north east में यह क्या करेगा उस जगह की ची को activate करेगा उस जगह की energy को activate करेगा north east को activate करेगा तो north east क्या करेगा universe के साथ connection बना के वहाँ से universe की energy आपके घर में लाना शुरू करेगा अगर आप आपने सब कुछ clean कर दिया है तब आप वहाँ पे एक white color का pyramid छोटा सा plastic का pyramid market से मिल जाएगा ठीक है हमारी team भी आपको available करा देगी आपको एक pyramid मिल जाएगा मतलब लगाना है वहाँ देखे pyramid का का काम क्या है वो किसी भी जगह की energy को बहुत ज़्यादा enhance कर देता है अगर नॉर्थ इस्ट में आपका clutter है मतलब negative energy अगर आपने नॉर्थ इस्ट में pyramid लगाया clutter के साथ तो वो negative energy को enhance करेगा ठीक है तो हमें clean करना है साप सुथना करना है clutter free करना है heavy नहीं रखना है और उसके बाद यह money plant लगाके तब जो है आप pyramid लगा सकते हैं अगर आप comfortable नहीं है तो अगर आप pyramid नहीं भी लगाएंगे तब भी काम चल जाएगा लेकिन pyramid is a very very powerful remedy अगर आपका नॉर्थ इस्ट अच्छा है balance है तो अगर आपने वहाँ पे pyramid लगाया तो वो बहुत amazing result देके जाएगा ठीक है इसके बाद जो ब्रहमस्थान है हमारा वो ब्रहमस्थान भी clutter free होना चाहिए मतलब यह जो आपका यह है यह जो north east ब्रहमस्थान और यह जो line है यह line आपकी बिल्कुल block नहीं होनी चाहिए यह line बिल्कुल clear होनी चाहिए ताकि यह energy move कर सके ठीक है तो अगर आपने ब्रहमस्थान में ही माली यह अपना sofa रग दिया या ब्रहमस्थान में कोई ऐसी चीज रग दी तो क्या करेगा यह उसको block कर देगा अब वो energy ब्रहमस्थान में आके अटक गई अब वो कोशिश कर रही है महाँ सके सैटर होने के लिए के नहीं हो पा रही है तो फिर आपका resultant force नहीं बन पाएगा clockwise जो movement energy की है वो energy की movement clockwise नहीं हो पाएगी ठीक है तो इसलिए जब हम नौथ इस को आपने बैलेंस किया ब्रहमस्थान को clutter free किया और south west को heavy करना है बतलब वो जो energy आ रही है ऐसा नहीं कि वहाँ पर खिड़की हो गया खिड़की कोल के रखा हुआ है ये नहीं करना है अगर खिड़की है बंद रखेंगे अगर डोर है तो बहुत खराब है उसको हमेशा ही बंद रखेंगे वहाँ yellow color के मोटे-मोटे परदे लगा देंगे ठीक है आलमारी बगरे वहाँ रख देंगे ताकि वो जगह heavy हो जाए heavy होगा तो क्या होगा जो ये energy आ रही है मेरे घर से बाहर नहीं करना है अब मेरे घर में ही ये घूमने लगेगी ठीक है तो north east को मेरे आपको बता दिया क्या करना है ब्रह्मस्थान को क्या करना और south west को क्या करना है इस तरीके से आप अपने घर को एक positive energy का source बना रहे हैं आप क्या कर रहे हैं अपने घर को एक positive energy का source बना रहे हैं युनिवर्स से आप energy attract करके अपने घर की energy को आप पहुझे देखे बहुत ही logical है और यही वास्तू है resultant force की बात कोई नहीं करता है but at the end of the day resultant force is the most important concept in वास्तू अगर आपका resultant force fix इसलिए resultant force को fix करना बहुत जरूरी है otherwise अगर हमने resultant force को fix नहीं कि और बाकी जितनी भी remedy करनी कर ली आपको वह result जीवन में कभी नहीं मिलेगा हमें higher frequency पे vibrate करना है हमारे घर को higher frequency पे vibrate कराना है जब वो clockwise energy आएगी तभी जीवन में blessing आएगी ठीक है तो यह clear हो गया सबको resultant force कैसे हम fix करेंगे आगे चलते हैं अब बात करते हैं क्या कहते हैं नौर्थ डिरेक्शन की remedy की तो नौर्थ डिरेक्शन में आपको क्या करना है नौर्थ डिरेक्शन में दो option है आपके पास तो अगर आप चाहें तो नौर्थ डिरेक्शन के जो रत्न है जो देवता है ठीक है लॉर्ड या रूलर जिसको आप कह सकते हैं देवता नहीं कहेंगे रत्न क्या है रत्न जो है जब छीर सागन में जब मंतन हुआ था उसमें से चौदा रत्न निकले थे तो उसमें से एक जो पसर लेके आते हैं money making opportunity इनको धन का देवता कहा जाता है लेकिन innocence क्या है कि ये धन कहां से आएगा कैसे आएगा उसके देवता है ठीक है तो कुबेर देवता की आप चाहें तो एक statue लगा सकते हैं वहाँ अगर आपके पास जगह है अगर नहीं जगह है तो आप एक photo लगा स सकते हैं ऐसे flowing बहता हुआ पानी बहता हुआ पानी क्या करता है और सर को डिनोट करता है तो अगर आप उबेर देवता की photo या statue नहीं लगा सकते हैं तो जैसी आपको scenery यहां पे दिख रही है बहते हुए पानी की बहुत पहाड वगरे नहीं होने चाहिए ठीक है ग्रीनरी और पानी चलेगा और बहता हुआ होना चाहिए बहता हुआ पानी क्या denote करता है कि वो बह रहा है और बहने के साथ आपके जीवन में आवसरों को ले के आ रहा है तो यह क्या करेगा north direction को activate करेगा और जितना activate होता जाएगा north direction उतना ज्यादा जो है फिर जीवन में आवसर आ आने शुरू हो जाएगे इसके बाद जो है दूसरा जो आता है साउथ इस्ट डिरेक्शन में जो है आपको जैसा यहां पर ग्रीन सीनरी दिख रही है इस तरीके का एक ग्रीन सेनरी का पिक्चर लगा देना है छोटा बड़ा ड़सन मैंटर अगर आप ग्रीन सेनरी का अच्छा रिजल्ट देखे जाएगा बहुत बढ़िया बहुत अमेजिंग रेमेडी अगर आप जीवन में पैसा नहीं बचता है अगर आप साउथ इस डिरेक्शन में यह एक ग्रीन सीनरी की अगर फोटो लगा देते हैं तो यह साउथ इस डिरेक्शन को आक्टिवेट कर करना शुरू करता है बैलेंसकर शुरू करता है और आप देखेंगे कि बहुत अमेजिंग जो है रिदल्ट आने शुरू है इसके बाद वस्त डिरेक्शन जो है यहाँ पर अस्ठ लक्शमी का फोटो आप मार्केट में मिल जाएगा बैस डिरेक्शन बहुत-बहुत-बहू स्थनी शुरू हो जाएगी और बहुत अमेजिंग जो है रिजल्ट आपको मिलना शुरू हो जाएगा ती और इसके बाद जो लास्ट है वह है नौर्थ वेस्ट में एक ब्रास का डियर जो है आप लाके वहाँ पर रख सकते हैं ब्रास का डियर क्या करता है कि सपोर्ट को डि करता है तो ब्रास का डियर जो है आप लाके नौर्थ वेस्ट में रह सकते हैं अब ये जितनी चीज़ें आपने की ये सारी चीज़ें ये प्रिपरेशन है अपने घर को आप रेडी कर रहे हैं कि उसकी एनरजी पॉजिटिव हो जाए वो दिशाये पॉजिटिव हो जाए ता तक ये जो वीक आपका आगया विकेंड पे आप हैं विकेंड पे इन चीज़ों को आप अरेंज करिए इन चीज़ों को अरेंज करके अपने घर में इनको आप लगाएंगे घर को क्लीन करिए घर में सेंधा नमक से अगर चाहें तो आप पोशा बगरे भी लगवा सकते हैं नहीं तो सेंधा नमक अपने बाउल में रखे हो तो आप बिल्कुल करिए ही करिए ताकि वो एनर्जी, नेगेटीव एनर्जी अट्रैक्ट करें, नेगेटीव एनर्जी को खतम करें, ताकि घर में जगह बने तब पॉसिटिव एनर्जी को जगह मिलेगी बूफ करने के इसके बाद जो है आप South East को activate करेंगे, West को activate करेंगे और North West को activate करेंगे ये आपकी preparation हो गई before दिवाली, मतलब धन्तेरस के पहले तक आपको ये सारी चीज़े कर लेनी है तकि अब धन्तेरस से जहां से हमारी दिवाली शुरू होती है, वहां से हमको क्या करना है, बुश्की हम बात करते हैं आगे तो कि दिवाली के दिन क्या है, ये जो मंत्र है, ओम हरीम श्री लक्षमिभ्यो नमा हे लक्षमिभ्यो मा, मेरे जीवन को धन धान्य से भर दीजी, ठीक है, ये मंत्र हमें अपने दिवाली के पुझा में, जो भी आप पुझा दिवाली की करते हैं, उसमें जो भी आप रिच्वल फॉलो करते हैं, आप वो रिच्वल फॉलो करिए, उसमें कोई रुकावट न काला है, जो आपने क्वाइन, जो क्लीन किये हैं, प्लस जो आपका वुडेन बॉक्स है, जो आपका मेडल बॉक्स या पीगी बैंक है, ये सारी चीजें आप अपने दिवाली की पुझा में रखेंगे, ठीक है, ये सारी चीजें आप वहां रखके, अपने दिवाली की यह ठीक है यह करने के बाद आप क्या करेंगे जो वुडेन बॉक्स है उस वुडेन बॉक्स को आप लेंगे उसको आप साउथ इस्ट डिरेक्शन में रख देंगे अभी पैसा नहीं रखता है उसमें सिर्फ और सिर्फ वुडेन बॉक्स ले जाके साउथ इस्ट डिरेक्शन में आप रखेंगे और दिया लेके जाएंगे और वहां पर रखेंगे फिर से ये मंत्रा जो है ग्यारा बार चैंट करेंगे साउज इस डिरेक्शन में बैठ के ताकि उस जगह की एनरजी और ज्यादा फिर जो है मेटल जो बाक्स है उस मेटल बाक्स को हम वेस्ट डिरेक्शन में लेके जाएंगे और वहां रखेंगे और फिर वहां बैठ के दिया लगाके और वहां भी ग्यारा बार इसी मंत्र को चैंट करना है तो क्या करना है आपको दिवाली की पूजा करनी है जो आपने cash, coin जो आपने wooden box और metal box ये सारी चीज़ें आपको अपने दिवाली की पूजा में रखनी है दिवाली की पूजा करने के बाद दिवाली की पूजा में 11 बार आपको ये mantra chant करना है इसके बाद wooden box लेके south east direction में रख करेंगे वहां पर दिया लेके जाएंगे और 11 बार फिर से उसको चैन्ट करना है अब यह आपके दिवाली वाले दिन आपने यह रेमेडी कर लिए इसके बाद दिया आप अपने मंदी में रख दीजिए और मालक्ष्मी को धन्यवाद दीजिए कि उनके आप हमारे घर में आपने रेडी किया आपने उसकी एनरजी को हाई किया अपने उन दिशा ओं को एक्टिवेट किया आप पर बनी रहे अब दिवाली जब कर दो जाएगी अगले दिन जब आप क्या कहते हैं अगले दिन जब आप वो कर रहे हैं इस कैश को आप लीजिए। जो आपका cash आपने निकाला है, वो आपके wooden box में चला जाएगा, जो आपने coin निकाले थे, coin धुले थे, साफ के थे, वो आपके metal box में चला जाएगा, अब हर महीने, हर महीने आपको उसमें से कुछ पैसा निकाल लेना है, कुछ पैसा डाल देना है, ठीक है, माल लीजी आपने 500 रुपे निकाले, 1000 रुपे डाल दिया 500 रुपे निकाले, 1000 रुपे डाल दिया क्यों करना है यह और ऐसे ही coin के case में भी करना है 2-4 point हम उसमें डाल दिया 2-4 point उसमें से निकाल लिया ठीक है तो ये क्या है कहने का मतलब की Money is the pure form of energy देथी, फायर is the pure form of energy. जब हम अपने पैसे को South East में, अपने cash को South East में रखना शुरू करते हैं, तो वो क्या करता है? वो energy जो है South East की energy को balance करता है. Så cash flow जो है जीवन में वो आना शुरू होता है और अच्छे से आना शुरू हो जाता है. और जब हम पैसा निकालते हैं, लेते निकालते हैं, तो वो क्या है, उसमें एक movement generate होती है, हम सिर्फ यह नहीं कर रहे हैं कि वहाँ पर लाके रख दीजी, अब छोड़ दीजी, उसको भूल जाईए, आप उससे connected है, साल भर connected है, ठीक है, हमेशा जो है आपका वो box कभी खाली नहीं होगा, और वहां से जो आप पैसा ले रहे हैं, उसमें एक अलग तरीके की energy है, जो आपको अलग तरीके से blessing देगा, और ऐसे ही same चीज़ हम वेस्ट में कर रहे हैं, जो gain की direction है, वेस्ट में जम हम अपना metal box या piggy bank रखते हैं, तो हमें savings में gain मिलता है, और जो coins है, वो metal direction को और ज्यादा enhance करते हैं, ठीक है, तो ये after दिवाली आपको ये continue करना है, कोई ऐसा fix pattern नहीं है, कुछ पैसे लिए, उसमें डाल दिए, कुछ प इस तरीके से जो है, आप अपने पूरे के पूरे ritual को आपने complete किया, और फिर ये जो है, ये दिवाली के बाद भी, अब ये आपका एक, क्या कहते है, cycle शुरू हो गया, जिसमें आप पैसा डाल रहे हैं, निकाल रहे हैं, और उस direction की energy से आप जुड़े हुएं, उस direction की energy को आप activate कर रहे हैं, ठीक है, ये थी दिवाली remedy, I hope कि आप सब लोग इसको करेंगे, अगर किसी को कोई question है, तो अपना hand raise कर सकता है, थोड़ी बात करेंगे हम लोग और फिर we'll end the session. जैसी क्रिश्न सर, आपको सर्दी लग रही है, मैरको ऐसे लगा, येस, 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 सर, मुझे सभी चीजे समझ में तो बहुत अच्छे से आ गए है, जो salt का आपने बना है, वो salt आपको proper salt water अपने को proper कौन से location में रखना है, हम घर में कहीं भी रख सकते हैं, बनलब बिसिकली उसका purpose क्या है, कि वो घर से negative energy attract करेगा, तो उसको घर में आप किसी भी direction में कहीं भी रख सकते हैं, उसका कोई मतलब significance नहीं है, और दूसरा question ये है, कि जो अपने metal box पूला है, तो metal box या piggy box भी रख सकते हैं, हाँ piggy box रख सकते हैं, जो बच्चों के नहीं आते, छो पास में है, ये money box बनाया है, तो वो चल जाएगा, उसमें कोई issue, वो मैंने decorative बनाया वही, तो वो ही box continue, एक ही box continue रख सकते हैं, हाँ हाँ हमेशा, बस उसमें ही पैसा डालना है, निकालना है, continuous करना है आपको, आपने और एक salt का remedy बताया, कि आप salt कुन से direction में रखने के वो अली चीज़ भी आप कर सकते है, along with जो आपको glass में करना है, ओके, वो Saturday तो मैं ऐसे Saturday to Saturday करती हूँ sir, हाँ तो आपको खुद feel होगा आपने घर में, basically, purpose यह है कि, हो सकता है कि बाकी लोग ना करते हो, तो purpose यह है कि, आपको अपने घर की negative energy को खतम करना है, ताकि आप जग करकर के रख रहे तो उसके वज़े से energy block होती है sir, यह यह से कोई machine है, machine बन पड़ी हुई है, तो वो सब चीज़ों से block होती है, यह हम लोग के Indian culture में क्या होता है, कि हम लोग हमेशा जो है, हमाल के रखते है, मतलब, यूज हो चाहे ना हो, तो आप आप में काम आएगा करके हाँ, राइट, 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 बहुत अच्छा subject है sir, यह अपने ultimate subject एक दम, और बहुत मज़ा रहे है, थैंक्यू सो मच sir, यह से सुझाता है ma'am, नमस्ते sir, नमस्ते ma'am, आज का class बहुत ही अच्छा है, यह सुल है, मुझे पुछना था sir, गए साल जब में दिवाली क हाँ, तो अपने south west को wooden box रखने को बोलाता है, यह, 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 हाँ, तो अभी, हम अभी कैसा है कि हम लोग वास्तू को भी लेके चल रहे है, south west कैसा होता है कि वो wealth गुआ को denote करता है, feng shui में, यह, हाँ, अभी कैसा है कि वास्तू को भी इसमें combine किया, और अश्ट लक्ष्म में और अच्छा result देगा, वो south west में आपको खराब result नहीं देगा, अच्छा result देगा, लेकिन south east में आपको और अच्छा result देगा, तो उसको वहाँ पने तो पास्तों रुपई से चालू किया था, लेकिन बहुत है useful था, ने तो मैं कभी पैसा ऐसा रखती नहीं थी, great, great, तो और अगर इसी चीज़ को हम south east में move करेंगे तो और ज्यादा है, जब भी पैसे आएगे, 20 रुपई तो नहीं आयती हुआ, जाकर फैला से रख जाज़िए, बहुत अच्छा लगता है, था, पिछले साल remedy की और उसकी blessing मिली, कितले अच्छा है, बहुत था, इतना amount बढ अगर कोई चीज़ मिस हो गई है, वैसे रिकॉर्डिंग जो है यूट्यूब पे आ जाएगी, ठीक है, तो आप लोगो उसको फिर से देख के, मतलब बगर कोई चीज मिखो गई या वैसा है तो आप कर सकते है उसमें कोई जिक्टि हए टू पर ऐब सकते हैं आए और आपने केस बोला नट फूरा कोई भी बीक बॉक्स ले लें उसमें केस बोला और में गांप सिक्ट लें उननों ग्यांटि की खे घिक ऑह सकते हैं okay okay sir thank you thank you ma'am thank you hello sir how are you i'm good ma'am thank you how are you i'm just about okay sir um like you may name miss kiyethe last i'll have to go to the youtube and see up the kuch this thing because of uh little health issues actually sir um before that i just wanted to ask you exactly health issue ko ke liye konsa sector uh uh hamko really like uspe work out karna chahiye that that shows there is something there that the that's the reason health is being affected okay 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 right because i have not been keeping well last few days so i'm uh last for some time you know that's no problem okay i will do that sir one point so north of north east का जो डिरेक्शन है वो ब्रहमस्थान और इस्ट डिरेक्शन ठीक है तीन दिशान जो है बहुत हो जाती है हेल्ट के लिए निम्रलोजी के हिसाब से अगर आपका नंबर तीन अगर मिसिंग है राइट ऐसा है मैंने कि बहुत सारे जीवन में health issues आते हैं या अगर तीन नंबर बहुत ज्यादा रिपीट भी हो रहा है इंबालेंस हो रहा है तब भी बहुत सारे health issues आते हैं ठीक है या एक्साट्ट यह है कि मुझे पूछना है कि ब्रहमस्तान का क्याता है लेकिन अपने घर पर जब अपना खाली उस पोशन को हमने खाली रखना चाहिए ताकि उस पर कोई furniture नहीं आए कुछ नहीं आए तो वह कितना बड़ा डामेंटर ले सकते हैं हम अच्छा यह काम करेंगे फिर यह वाली जो चीज़ेंगे वह हम लोग लोग क्लास में कवर कर लेंगे तो अभी आपने की नहीं है वह पॉइंट नहीं अच्छा पॉइंट है उसको कवर कर लेंगे पॉइंट नहीं है कि हम 10% of the house जो है पूरा चोड़ा चोड़ा हो जाए अगर अभी कैसा है घर चोटे-चोटे होते है ठीक है तो यह पॉसिबिलिटी नहीं है कि हम 10% of the house जो है पूरा चोड़ दें ठीक है बहुत मुश्किल है लेकिन अगर उसके नाभी पे ही अगर हमारा को जिसमाल जे सोफा लगाया है हमने घर में अब अगर नाभी के ऊपर ही आ गया तो फिर वह health issues create करता है फिर वह परेशान करता है फिर क्या है वह energy block हो गई अब वह resultant force जो है आ अगर उसमें बीच पे जो ब्रहमस्तान है वो exact dot point पे वो clear है लेकिन उस बड़ उसके बाद करने के लिए यह remedy मैंने बताया हुआ है अगर नहीं बताया है तो कुछ बड़ी मुश्किल से लएक यह सब्सक्राइब है अभी जब हम लोग बात्रूम पढ़ेंगे ना तो बहुत सिंबल सिंबल रेमिडी आप कर सके आपको कोई तोड़ फोन नहीं करना है तो उसके अंदर से भी थू नहीं करना है जो ना भी है क्या कहते है वास्तु पुरुष का वो डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए और साउथ वेस्ट ने जो इक्जाग डॉट पॉइंट वो नहीं इस्टर्ब होना चाहिए और आप डैमिटर जरू बताएगे कितना बड़ा रेंज रखना चाहिए वह मै अधिशनी पर इक शर दो दो हम जांते हैं तो अधिशनी देख टाम होगा नहीं आप जानते हैं तो इवन द फीट ग्स पोशिन देनोट तर वेस्ट अरिया अ इन इन अ कुंड्ली राइट तो मैं उस सैंस में ये पूशन चाहती हूं कि कहते हैं वहांपर कुछ हैवी आप लोग केंगे के अगर हम हटा सकते हैं तो हटाएंगे क्योंकि अगर गलत कलर है जैसे कि हमने five element की थियोरी पड़ी है वैस्ट में अगर गलत चीज़े आ रही है तो तो उसको खराब करेंगे तो अगर हटा देंगे अगर नहीं अटा सकते हैं तो फिर वहां पर कुछ बटा अगा नहीं करेगा लेकिन अगर हम हटा सकते हैं तो अटा लेगे वेस्ट में काला रंग का थिंग यह सब्सक्राइब अगर थे बाविका मैं रदे रदे सर्था और बेट रदे रदे लिगे रदे रदे मैं कहने चाहोगी हमने जो last year किया था ये फैंक्षुई का तो उसमें हमने southwest में coin वाला box रखवाया था जो metal का piggy bank था और साउथ east में हमने ये रखा हुआ था wooden box and I done that and we had three money plants रखे थे हमने सद्धगा, so 3, 4, 5, 6, 7 we activate like that तो वो हो गया था और इत वर्क्स क्या इसनी भिमार थी I had that first year starting though also I purchased the valuable things on that और वो लेकर में आ गई यहां पर वापस so that I think वो कैसे हो सकता the hospitalization I spend though also I buy that bought valuable all things I never expect that but I think that is the miracle चमत कार हो गया उससे मिल गया और मैं shopping करके आगई वापस it's good, it wants कब करो यह बहुत अपर वोक करता है amazing, amazing, देखिए सब लोग करिए मैम ने भाद का मैम ने अपना feedback दिया है और इसमें अभी कैसे वास्तू के element भी जुड़ गये है तो अब यह जो है और powerful हो जाएगा ठीक के यह remedy जो है मतलब पिछले साल भी कराई थी मैंने और इस साल भी करा रहा हूँ लेकिन इसमें अब बास्तू का भी element जुड़ गया है तो यह और powerful हो गया है सब लोग करेंगे मैं खुझ भी करता हूँ कोई भी ऐसी चीज जो ना सिर्फ मैं बता दू ऐसा नहीं होता है जो चीज मैं करता हूँ वही मैं करवाता भी तो आप सब लोग करेंगे आप खुद देखेंगे कि मतलब जीमन में कहीं न कहीं एक चेंज जो है पॉजिटीव चेंज आना शुरू होगा पैसे को लेके मतलब आना शुरू हो जाएगा थैंक यू भाविका मैं थैंक यू सुम्माज रीना मैं राधे राधे सर राधे राधे मैं सर मेरा एक छोटा सा यह कोशन था कि जैसे आपने बुला बंद है तो कोई बात नहीं है मतलब ज़रूरी नहीं कि वो खुला नहीं खुला होना चाहिए अगर वो बंद है तो इस परफेक्ली फाइन लेकिन वहां पे क्लटर नहीं होना चाहिए क्लटर का मतलब हो गया जैसे ऐसा नहीं होना चाहिए तो यह कवर्ड क्या है बहुत भारी है विकूल दिवार में बनी हुई है तो दिक्कत तो है ठीक है अब करने के लिए मतलब मनी प्लांट और जैसे यह वाटर फ्लो वाली मतलब यह सब चीज़े कर सकते हैं उससे फरक पड़ेगा ऐसा नहीं कि फरक नहीं पड़ेगा लेकिन अगर वह भारी है तो दिक्कत है मतलब वह आपको फील होगा तो वहाँ पर आप कम से कम मनी प्लांट लगा दीजिए और इस तरीकी की चीज़े कर लीजिए ताकि कलर्स वगएर वहाँ पर ऐसा करिये जैसे ब्लू कलर वगएर ज्यादा यूज़ करिए ताकि जितना जदा आप overcome कर सकते हैं उस चीज़ से उतना अच्छा रहेगा कबड़ वगर अगर southwest में बनाए तो ज्यादा अच्छा result देगा ज्यादा आच्छा क्योंकि वह भारी चाहिए हमें ठीक है जब मैं कहता हूं कि खुला मतलब ऐसे हलका होना चाहिए इसका मतलब हलका होना चाहिए आप लिए ब्लू कलर या तो क्या हम कबड के अंदर जो वॉल है उस पे भी ब्लू कलर अगर नहीं अठा सकते तो उसपर ब्लू कलर करेंगे जैसे लेमिएट चेंज करा देंगे आज आते हैं वह पतले वाले जासे गाडियों का पूरा का पूरा मतलब वो प्लास्टिक जै कि अगर उसको पुरा कर दिया तो फिर वह जगह उस जगह में कि वह कलर पॉसिटीव हो गया तो वह दिरे दिरे उस जगह को देन करें तहिंगे तो फिर सशन लीना लीना मैं ने दो हैंड रेस किया तो उनक से बात करते हैं लीना अलो सर थैंक यू सर फॉर टेकिंग में नॉट में लगा क्यों स्टैचू का डिरेक्शिन साउट की तरफ होगा फेश हां हां उससे कोई दिक्कत नहीं बिल्कुल बढ़िया अब नॉट में लगाएंगे वाल पर तो साउट में ही जाएगा न वो तो हाँ वही पूछ लियों में हाँ और जो ब्रात का डियर आपने बोला है उसका जो फेश रहेगा उसका कुछ कनेक्शन रहता है उसको हम चाहें तो ब्रहमस्थान की तरफ उसको मतलब फेश करा सकते हैं ठीक है जाकर आप अब एक एरिया होना चाहिए उसको टो टोगी तड़ीज दैट यह अपने लिए अपने लिए बहुत भी अच्छा क्वेशिंट था सर जो फाइंड बात इसली आप कर सकते हैं बहुत इसली जी सब्सक्रों कर सकते हैं बहुत और सक्टेंड अगे इसल यह तैंकि यह ठीक्य एंडिंग जो है वो बहुत अच्छी रेमेडी है पिछले साल भी बहुत सारे लोगों ने की थी इस बार इस रेमेडी को और पावरफुल बना दिया गया है थू पास्तू तो कोशिश करिए कि आप सब लोग जो है इस रेमेडी को करें ठीक है जीवन में आप देखेंगे कि क अस्ट रक्ष्मी माता की पिचर आपने बोली है उस डिरेक्शन के हिसाब से फ्रेम का कलर हमें अगर वेस्ट में लगाना है तो हमें सिल्वर या ब्लैक कलर या ब्लू कलर या यलो कलर का फ्रेम लेना चाहिए वेस्ट में हाँ अगर हम वो कर सकते हैं तो बहुत अच्छा ह एगर West के हिसाब से एगर आप जो ए उस तरीके Um сохран अगर यह लो कलर गैंगर ले सकते हैं तो सबसे अच्छा है यह यह कलर का इंगी आ thereby आपको मिल भी जाएंगी नही तुम जैसे मैंने जो पौन पी। में दिखाएए ति उसमें यह कलर का फ्रीम था तो उस तरीके का आप ले सकते और लगा सकते बहुत अच्छा काम करेगा और सर जैसे कुबेर जी जो है उसमें सर नौस में रखेंगे तो जो ब्रास का होगा तो सर वो एंटी कलर नहीं माना जाएगा ने ने उसे क्ली कैसा है ना कि जब रेमेडी हम करते हैं तो वो हमारे सबकॉंशेस बेड केंसे वह बहुत ज्यादा है तो वह बिलकुल आपको नुटसान जिका मैं टोडी अबॉड़ अचलिक जि 파ांटिव वह को एंड ऊचलि प्いきश्ण तर रादे bindες लियुकंशे थी मैं और दो खड़स, आर दोग़स, आर दोग़स, आर दोगफ, आर दो